हेलो फ्रेंट्स माइनम सौरप श्रीवास्तप फ्रेंट्स इससे पहले वाली वीडियो में हम बात कर चुके हैं ट्रांसपोर्ट ओव वाटर इंग प्लांट्स जो की प्लांट में कंडेक्टिंग टिशू होता है जिसका नाम जायला में उसके थूरू होता है ठीक है में जो फूद बनता है इसका फोर में बनता है किसके द्वारा फोर इंगर अप तु आप्ट अशिक्त नोगार फोर में बनाता है उसका थ्रнос我किसन होता कैसे है कहां पे होता है यह साद लोग एक डडगराउंट के समझेंगे ठीक है थुदेछते हैं दिर फ्रेंच अब क्या है जिसमें वॉटर Consciousness waterrij में ने और यह यह ने तर बागल के व दूपने का सबस्क्राइण और फूर्ड का चेहले। इस ट्यूब में देखी आपको च्छेद मिलने हैं और इसको बगल में कौन से होते हैं started कि ऐसे खाना बनता है वह कहने लीव तो हैं है तो सोर्स क्या होता है वह सबसे पहले आएगा companion cell में आएगा ठीक है फिर companion cell इस खाने को लोड करा देंगी कहां पे अब फ्रेंट जैसे ही जो फूड है यह फूड कहें शुगर पार्टिकल जैसे ही इस चूड में आएंगे तो क्या होगा यहां का ऑस्मॉटिक प्रेशर बढ़ जाएगा तो इस ऑस्मॉटिक प्रेशर को बैलेंस करने के लिए जायलम वहां पे क्या है वाटर तो वाटर भी यहां से यहां पर मूब करता है वाटर यहां से यहां मूब करेगा यहां पर क्या हो गया वाटर भी यहां आ गया तो यह जो शुगर पार्टिकल्स है यह जो फूड है वाटर में मिलके क्या होगा यह ऐसे सीब ट्यूब में नीचे की तरफ मूब करेंगे और फ्रेंट जहां पर इस फूड की जहां पर इस शुगर पार्टिकल्स की जरुवत होगी उस एरिये वह हम लोग बोलते हैं क्या सिंक अब यहां से क्या होगा वापस सी क्या करेंगे यहां से जो हमारे फूड पार्टिकल्स है या जो शुगर पार्टिकल्स है वापस यहां पर कहां जाएंगे companion cell में जाएंगे और companion cell क्या कराएगा इस खाने की unloading करा देगा कहां पर sink में और friend sink क्या होता है sink plant का कोई भी ऐसा part जिसको खाने की या sugar particles की जरूरत है means जहां पर खाना पहुंचाना है उसको हम लोग sink बोल देते हैं ठीक है और friend यह source और sink according to situation according to season change होते रहते हैं वो कैसे वह हुए हम आगे पढ़े और friend एक चीज़ाद लखिएगा जब यह companion cell source से खाने को load कराता है फ्रॉयम में तब भी ATP के form में energy लगती है और जब यह खाने को unload कराता है sink में तब भी energy लगती है ATP के form में ओके friends तो अभी जो हमने जो समझा है इसी को हम लोग language में लिख लेते हैं हमें क्या लिखा था हमने यहां पर समझा ट्रांस लोकेशन और food टेक प्लेस इन सीब ट्यूब में हो और ट्रांस लोकेशन किसके help से हो रहा है with the help of companion cells ओके फिर देखिए this process यूट्लाइज़ारी एनरजी यह जो प्रॉसेस हो रही है यहां पर लोडिंग है तो लिलगती है यहां पर लिलगती है अब लाइब लाइब टान्सपूर्टेश्ण उव्टर जैसा कि हमने ल्गती हो वहां पर कोई अन्ड झी लगती है नहीं स्फीझ में फूट के ट्रांपर कि wil प्रोप इस जादा है ना तो यहां पर क्या होगा यहां पर यहां से शुगर यहां पर आएगी तो इसका प्रेशर बढ़ जाएगा अब इस ऑस्मोर्टिक प्रेशर को बैलेंस करने के लिए ज्यादा है इस लिए अब आप इस प्रोप मूब यहां पर इस प्रम बेश्चया प्छल्म डैनलिन्ट डिस प्रेश्च अब देखीं यहां पर प्रेश्च जादा है वह पी आप यहां जागा और दो सब्हुत में कर दो जाद है यहां से मोग करेगी जहां पर थे जादा करेगी जहांके क्रदियो तो से यहां प्रैशर कम है और के फ्लॉयम इस इंपूर्टन बात दिखिए शहां पर प्रैशर होता है यह क्यां करता है क्या यह जो मैटेरर है उसको मूब कराता है according to need of plant मतलब जहां पे जिस हिसे में इस food की इस material की जरुवत होगी वहां पे move कराता है इसका example देखते हैं जिसे spring में हम जानते spring में क्या होता है नई नई फूल खिलते हैं नई नई पत्तियां आती हैं तो spring में क्या होता है friend जो root में और stem के tissues में जो खाना स्टोर होता है वहां से move करता है किस की तरफ birds की तरफ, कलियों की तरफ क्यों क्योंकि कलियों को बड़ा होने के लिए ग्रो करने के लिए क्या चाहिए एनर्जी चाहिए ठीक है तो वही देखिए हमने लिखा है in the spring sugar stored in root और stem tissue would be transported to the bird bird के लिए transport हो जाती है which need energy to grow क्योंकि उनको grow करने के लिए energy चाहिए okay friends, thank you